Hello and welcome again my friends and dear student, myself Mahendra Devanda. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं phylum platyhelminthes के बारे में। इसमें इसके जनरल कैरेक्टर्स एंड इसका classification के बारे में बात करने वाले हैं। यानी आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं संघ platyhelminthes के सामान्य लक्षण और उसके वर्गीकरण के बारे में बात करेंगे। पूर्व कुछ वीडियो में हमने phylum Protozoa, phylum Porifera, phylum Coelenterata, phylum Ctenophora. Ctenophora एक माइनर फाइलम है और जो प्रोटोजोआ, पोरीफेरा एंड सिलेंट्रेटा जो फाइलम है वो मेजर फाइलम है। तो आज की इस वीडियो में जब हम बात करने वाले हैं phylum platyhelminthes के बारे में, वो एक मेजर फाइलम है और इसमें हम इसके बारे में समझने का प्रयास करते हैं। सो, हमारे पास यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल के थ्रू हम देख सकते हैं, इस तरह के ये एनिमल्स दिखाई पड़ते हैं, जिसके बारे में आपने सुना होगा कि बहुत सारे ऐसे कृमि होते हैं जो किसी न किसी बीमारी को हमारे शरीर में या किसी दूसरे एनिमल्स में क्रिएट करते हैं, पैदा करते हैं। सबसे पहले हम इस टर्म को समझते हैं platyhelminthes को, यानी जो ये शब्द जो दिया गया है टर्म जो Platyhelminthes, the term Platyhelminthes was propose by Gegenbaur in 1859, यानी गेगेनबार द्वारा 1859 में ये शब्द का प्रयोग किया गया था। The term origin from Greek, यानी जो platyhelminthes जो शब्द है उसको हम अगर ब्रेक करें तो उसका प्लेटिस एंड हेलमिन्स, ये दो वर्ड हैं और ये दोनों वर्ड ग्रीक भाषा से ओरिजिनेट हुए हैं, ग्रीक भाषा से उत्पन्न हुए हैं वर्ड है, जिनका मतलब होता है, जिसमें पहला जो वर्ड है प्लेटिस, उसका मतलब होता है फ्लैट, हिंदी में कहें तो चपटे, और हेलमिन्स का मतलब होता है वर्म, यानी फ्लैट वर्म। platyhelminthes का मतलब हो गया फ्लैट वर्म। इसके अंतर्गत जो एनिमल्स होते हैं वो फ्लैट वर्म्स होते हैं, यानी ये चपटे कृमि होते हैं। Because they are dorsoventrally flattened organism, यानी ये जीव कैसे होते हैं, ये डोर्सल सरफेस पर और वेंट्रल सरफेस पर चपटे होते हैं। जैसे कि हम अपने संदर्भ में बात करें तो जो हमारी आगे की तरफ जो फेस होता है उसको हम वेंट्रल सरफेस कहते हैं और इस, इसके अपोजिट डायरेक्शन को हम डोर्सल सरफेस कहते हैं, जिसको हम अधर सतह और पृष्ठ सतह की संज्ञा देते हैं। तो जो platyhelminthes के जो एनिमल्स हैं वो आगे और पीछे से, यानी उसके वेंट्रल और डोर्सल सरफेस से चपटे होते हैं, एक पत्ती के समान होते हैं, जैसे कोई लीफ होती है उसी तरह ये एनिमल्स होते हैं। जैसे कि यहाँ पर एक टेप वर्म दिखाया गया है, एक फीता कर्मी दिखाया गया है। फीता टेप आप जानते हैं, फीता बिल्कुल एक चपटा प्लेन स्ट्रक्चर होती है। ऐसे ही लीवर फ्लूक एक पत्ती के समान हमें दिखाई पड़ रहा है, जिनके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम इसमें समझते हैं इसके सामान्य लक्षणों के बारे में, जनरल कैरेक्टर्स के बारे में। तो जनरल कैरेक्टर्स में हम इस फाइलम से संबंधित जो भी सामान्य लक्षण हैं उनके बारे में बात करते हैं।
तो सबसे पहले नंबर ऑफ स्पीसीज, यानी किसी भी फाइलम में या जब हम किसी एनिमल्स को किसी फाइलम में संदर्भ करते हैं, रखते हैं, तो वहाँ पर हम नंबर ऑफ एनिमल्स की बात करते हैं। यहाँ पर नंबर ऑफ स्पीसीज की बात करें तो नंबर ऑफ स्पीसीज लगभग 29,487 स्पीसीज रिपोर्ट की गई है। ये थ्रू आउट द वर्ल्ड रिपोर्ट की गई है, यानी संसार भर में इनकी उनतीस हज़ार चार सौ सत्तासी स्पीसीज रिपोर्ट की गई है। हैबिट एंड हैबिटाट की बात करें, यानी ये किस तरह की आदत और इनके आवास किस तरह का होता है, तो मोस्टली पैरासाइटिक होते हैं, यानी अधिकांश जो इनके सदस्य होते हैं वो परजीवी होते हैं। And some are free living, और कुछ सदस्य होते हैं जो फ्री लिविंग होते हैं, स्वतंत्र रूप से जीवन यापन करते हैं। अब जो मोस्टली जो पैरासाइटिक होते हैं उनमें भी, क्योंकि पैरासाइट आप जानते हैं कि दो प्रकार का होता है, कोई भी पैरासाइटिक एनिमल दो प्रकार से हो सकते हैं। एक हो सकता है कि वो शरीर के अंदर पाया जाए, जिसको हम एंडोपैरासाइट कहते हैं, अंतःपरजीवी कहते हैं, और अगर शरीर के बाहर कोई परजीवी के रूप में पाया जाता है तो उसको हम एक्टोपैरासाइट कहते हैं। यहाँ पर जो अधिकांश जो सदस्य होंगे platyhelminthes में, वो अधिकांश तो पैरासाइट होंगे, लेकिन पैरासाइट में भी अधिकांश कौन से होंगे, वो एंडोपैरासाइटिक होंगे, यानी शरीर के अंदर परजीवी के रूप में पाए जाने वाले होंगे। कुछ सदस्य जो परजीवी हैं वो बाहर की तरफ यानी एक्टोपैरासाइट होते हैं। सम आर फ्री लिविंग, कुछ जो फ्री लिविंग है उनमें वो फ्रेश वाटर फ्रेश वाटर में भी पाए जा सकते हैं और मैरीन वाटर में भी वो पाए जा सकते हैं। एंड रेयरली कॉमनसल, और बहुत ही एक या दो एग्जाम्पल हैं जो सहजीवी के रूप में, कॉमनसल के रूप में पाए जाते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट करेक्टर की बात करें तो बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, शरीर का किस तरह का संगठन होता है, तो यहाँ पर tissue organ grade body organisation पाया जाता है, यानी यहाँ पर जो ऑर्गन का विकास हो चुका है, हालांकि टिश्यू आपस में जब मिलते हैं तो ऑर्गन का निर्माण करते हैं। इससे पूर्व जो हमने फाइलम देखे हैं वो प्रिमिटिव फाइलम की श्रेणी में रखे गए हैं, क्योंकि वहाँ पर ऑर्गन का डेवलपमेंट नहीं देखा गया है। वहाँ पर मल्टी सेलुलर यानी वहाँ पर टिश्यू लेवल का ऑर्गेनाइजेशन, प्रोटोजोआ में तो प्रोटोप्लाज्मिक लेवल का हमें ऑर्गेनाइजेशन देखा देखने को मिलता है, पोरीफेरा में सेलुलर ग्रेड का हमें ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिला है। तो यहाँ पर हमें पहली बार ही ऑर्गन प्रकार का हमें बॉडी ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिला है। लोकोमोशन, गमन की बात करें तो ये चूंकि पैरासाइटिक हैं तो पैरासाइटिक को इनको गमन करने के लिए किसी खास चीज़ की आवश्यकता नहीं है। सो इसमें इवोल्यूशन की दृष्टि से किसी प्रकार के लोकोमोटरी ऑर्गन का डेवलपमेंट ही नहीं हुआ है, यानी लोकोमोटरी ऑर्गन्स आर एब्सेंट, इनमें लोकोमोटरी ऑर्गन नहीं पाए जाते हैं। बट एडेसिव ऑर्गन्स, लेकिन कुछ चिपकने के लिए कुछ ऑर्गन्स जरूर पाए जाते हैं, वो भी इनके एक तरह से अडप्टिव होते हैं, जैसे कि इनमें स्पाइंस पाए जाते हैं, सकर्स पाए जाते हैं, हुक्स पाए जाते हैं, are found in parasitic animal. जो भी पैरासाइटिक एनिमल होंगे उनमें ये स्ट्रक्चर, ये संरचनाएं पाई जाती है, यानी वो स्पाइंस, सकर एंड हुक्स के रूप में पाए जाते हैं। लोकोमोशन यहाँ पर नहीं होगा क्योंकि ये पैरासाइटिक के रूप में पाए जाते हैं। जो भी गमन होगा उनकी खुद की बॉडी में नहीं होगा, जो पैरासाइटिक मूव कर रहा है उसी की वजह से ये एक स्थान से दूसरे स्थान पर अपने परजीवी का ये एक दूसरे से दूसरे स्थान पर ले जाने का कार्य करते हैं। बॉडी फॉर्म की बात करें, यानी बॉडी किस तरह की होती है, तो इनकी बॉडी सॉफ्ट होती है बिल्कुल, और डोर्सो वेंट्रली फ्लैटेड, ये आप ध्यान ही रखेंगे, ये डोर्सल एंड वेंट्रल सरफेस पे फ्लैट होते हैं और इनकी बॉडी को हम लीफ लाइक और रिबन लाइक कह देते हैं क्योंकि ये पत्ती के समान, क्योंकि अगर पत्ती कैसे होगी, डोर्सल और वेंट्रल सरफेस बिल्कुल चपटी के होती है। जैसे कि यहाँ पर एक टीनिया सोलियम का हेड का पार्ट, आगे जो सिर वाला जो भाग है उसको दिखाया गया है, जिसमें आपको दिखाई पड़ रहा है इसमें हुक्स पाए जा रहे हैं। हुक्स एक पैरासाइटिक एडप्टेशन है और सकर पाए जाते हैं। सकर क्या होते हैं, किसी भी एनिमल्स जो जिसमें जिसके ऊपर ये पैरासाइटिक रूप में पाए जाते हैं उस पर चिपकने के लिए, बिल्कुल टच करने में, उससे जुड़े रहने में ये सकर्स मदद करते हैं। जैसे कि यहाँ पर एक टीनिया सोलियम हमारी इंटेस्टाइन के अंदर दिखाया गया है कि इंटेस्टाइन के अंदर वो बिल्कुल चिपक का चिपक कर पाया जा रहा है, तो ये पैरासाइटिक एडप्टेशन है। कुछ और लक्षणों की बात करें, यानी phylum platyhelminthes के जो हम जनरल कैरेक्टर्स पढ़ रहे हैं उसमें हम जर्म लेयर की बात करते हैं हम, यानी कौन कौन सी जर्म लेयर यहाँ पर पाई जाती है, तो ये ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स होते हैं, यानी इनमें तीन लेयर पाई जाती है, तीन जर्म लेयर पाई जाती है, एक एक्टोडर्म, सेकंड मेसोडर्म और एंडोडर्म यहाँ पर पाई जाती है। पहली बार ही हमें यहाँ पर मेसोडर्म लेयर देखने को मिली है, यानी मेसोडर्म यहाँ पर पाई जाती है। यहाँ पर मेसोडर्म है इसलिए यहाँ पर मसल्स भी हमें देखने को मिलेगी, उसको भी हम देखेंगे। बॉडी प्लेन, बॉडी का प्लेन किस तरह का होगा, तो ब्लाइंड सैक बॉडी प्लेन पाया जाएगा। ब्लाइंड सैक का मतलब क्या हो गया कि एक ही मुंह होगा, दूसरी तरफ एनस का अभाव होगा, एक ही पोर पाया जाएगा। इसको आप इस तरह से समझ सकते हैं, जैसे कि ये डायग्राम में जो दिखाया गया है, फूड और वेस्ट, जो भी खाना और जो वेस्ट प्रोडक्ट होगा उसके लिए सिर्फ सिंगल ओपनिंग पाई जाती है और दूसरी कोई ओपनिंग यहाँ पर हमें दिखाई नहीं पड़ती है। इसी को हम कहते हैं blind sac, blind sac body plan पाया जाता है। हमारे में जो बॉडी प्लेन पाया जाता है वो ट्यूब विद इन ट्यूब प्रकार का बॉडी प्लेन पाया जाता है, क्योंकि हमारा बॉडी एक ट्यूब के समान और उसके अंदर इंटेस्टाइन एक ट्यूब के समान, तो इस तरह का हमारे में सिस्टम पाया जाता है। तो इनमें इस तरह का नहीं पाया जाता है, यहाँ पर ब्लाइंड सेक बॉडी प्लेन पाया जाता है, यानी माउथ प्रेजेंट होता है, मुख्य पाया जाता है, लेकिन एनएस का यहाँ पर अभाव होता है, एनएस नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट हम समझते हैं सेगमेंटेशन, यानी खंडी भवन की बात करें तो बॉडी अनसेगमेंटेड होती है, बॉडी में किसी प्रकार का सेगमेंटेशन देखने को नहीं मिलता है। सेगमेंटेशन यानी यहाँ पर नहीं पाया जाता है। हालांकि हमें जब हम इसके क्लास सेस्टोडा है, फीताकृमि जैसे एनिमल्स हैं, उनको हम देखें तो उनकी बॉडी हमें ऐसा लगता है कि वो सेगमेंटेड होती है, लेकिन ट्रू सेगमेंटेशन यहाँ पर नहीं पाया जाता है। Pseudo segmentation is present in class Cestoda. Cesto, Cestoda class में सूडो सेगमेंटेशन पाया जाता है। अब हम समझते हैं बॉडी सिमेट्री के बारे में, यानी शरीर की सममिति के बारे में समझते हैं। बायलेटरल सिमेट्रिकल एनिमल्स होते हैं, यानी इनमें द्विपार्श्व सममिति पाई जाती है। सममिति क्या होती है? सममिति को हम इस प्रकार से परिभाषित करते हैं कि किसी भी एनिमल्स के को बराबर रूप से डिवाइड करने वाली एक आभासी रेखा, जो कि दो बराबर हुए भाग एक दूसरे के मिरर इमेज हो, दर्पण प्रतिबिंब हो, उनको हम सममिति की श्रेणी में मानते हैं और वो सममिति कई प्रकार की हो सकती है। इन एनिमल्स में बाइलेटरल सिमेट्री पाई जाती है, द्विपार्श्व समिति इनमें देखने को मिलती है। जैसे कि यहाँ पर एक एनिमल को द्विपार्श्व समिति यानी इसकी मिड जो जोन है उससे दो इक्वल पार्ट्स में इसको डिवाइड किया गया है। अब हम समझते हैं बॉडी स्ट्रक्चर के बारे में, यानी इन एनिमल्स का जो platyhelminthes जो वर्म्स हैं, जो, जो कृमि हैं, उनका शरीर किस प्रकार का होगा। तो definite polarity of anterior and posterior, इनमें पोलरिटी हमें पहली बारी एनिमल्स में देखने को मिली है। यानी इससे पहले जितने भी फाइलम हैं platyhelminthes से जो बिलो फाइलम है, phi-, minor phylum Ctenophora, phylum Coelenterata, phylum Porifera और फाइलम प्रोटोजोआ में किसी प्रकार की कोई पोलरिटी हमें देखने को नहीं मिलती है। मीन्स हम उस एनिमल्स को देखकर ये नहीं बता सकते कि उसका हेड पार्ट पोर्शन कौन सा है और पोस्टीरियर पार्ट कौन सा है, यानी हेड और टेल के बारे में हम बता नहीं कर, नहीं सकते हैं। तो यहाँ पर पहली बार हमें इस तरह का पोलरिटी देखने को मिलती है। Means cephalize, cephalization start in this phylum, यानी इसमें सिफेलाइजेशन हेड का जो आगे वाला जो एंटीरियर पोर्शन है उसमें डिफ्रेंशिएशन होना शुरू हो जाता है और ये फाइलम का कैरेक्टरिस्टिक्स है, स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स है जो यहीं से शुरू होता है। तो ये कैरेक्टर्स आप ध्यान में रखेंगे। अब हम इनके शरीर पर आ जाते हैं, बॉडी वाल यानी शरीर के जो बाहर की तरफ जो लेयर पाई जाती है उनके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले हम एपिडर्मिस के बारे में समझते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो इनमें जो डर्मिस या डर्मिस जैसी स्ट्रक्चर तो पाई नहीं जाती, लेकिन बाहर की तरफ जो एपिडर्मिस पाई जा रही है वो सिंगल लेयर्ड होती है, उसमें सिर्फ एक ही, एक ही सेल की लाइन होती है और वो सिंसियल होती है। सिंसियल का मतलब एक सेल में मल्टीपल न्यूक्लियस का पाया जाना, बहुत सारे केंद्रक का पाया जाना सिंसियल कंडीशन कहलाती है। एंड ये सीलिएटेड हो सकती है।
सभी सदस्यों में ये एपिडर्मिस जो होती है, यानी इन एनिमल्स के जो बाहरी की बाहर तरफ जो एपिडर्मिस पाई जा रही है उसके ऊपर कई बार हमें सीलिया देखने को मिलता है। वो हम देखेंगे कि कौन से उसके क्लासिफिकेशन में किसमें ये सीलिया पाए जाएंगे। In parasitic animals it contain thick cuticle. Parasitic जो एनिमल्स होते हैं इनके जो बॉडी वाल है उसके ऊपर एक थिक क्यूटिकल की लेयर पाई जाती है बॉडी वाल के ऊपर, जिसको हम कहते हैं टेगुमेंट। यानी टेगुमेंट पैरासाइटिक एनिमल्स में पाई जाती है और ये जो टेगुमेंट है इसका सिक्रीशन एपिडर्मिस के द्वारा होता है। It's secreted by the epidermis. जो टेगुमेंट है वो उसका आप ध्यान रखेंगे क्योंकि ये पैरासाइटिक एडप्टेशन का एक एग्जाम्पल है, यानी पैरासाइट के जीवन में रहने के लिए इनके अनुकूलन पाया जाता है। मीजोडर्मल मस्कुलर लेयर्स पाई जाती है। मीजोडर्म चूँकि हमने बताया कि इसमें मीजोडर्म पहली बार ही हमें देखने को मिली है, तो यहाँ पर मीजोडर्म से मस्कुलर लेयर का ओरिजिनेट हुआ है। यहाँ पर लॉन्गिट्यूडनल मसल्स, सर्कुलर मसल्स और ऑब्लिक मसल्स यहाँ पर हमें देखने को मिलती है। और ये कहाँ पर पाई जाती है? Are present just beneath of basement membrane, यानी एपिडर्मिस के बाद में, जैसे कि यहाँ पर हमें ये एपिडर्मिस देखने को मिल रही है, ये टेगुमेंट है और ये बेसमेंट है। तो इस बेसमेंट के जस्ट नीचे की तरफ क्या पाया जाता है? वो पाया जाता है मसल्स की लेयर्स यहाँ पर पाई जाती है। नेक्स्ट बात करते हैं टेगुमेंट की। अब टेगुमेंट होता क्या है उसको हम समझते हैं। आउटर साइटोप्लाज्मिक लेयर होती है ये, यानी साइटोप्लाज्म के बाहर की तरफ, यानी सेल की जो लाइनिंग होती है उनके कुछ प्रोसेस, साइटोप्लाज्मिक प्रोसेस बाहर की तरफ निकल जाते हैं और उनके द्वारा टेगुमेंट यानी क्यूटिकल का सिक्रीशन होता है और एक थिक लेयर का आवरण बना लेते हैं इनके शरीर के ऊपर। It is continuous with the cytoplasmic process of certain tegument secreting cells. और इन सेल्स को हम जो एपिडर्मिस की तरफ पाई जा रही है और जो टेगुमेंट का फॉर्मेशन करती है उसको हम टेगुमेंट सिक्रेटरी सेल्स कहते हैं। तो यहाँ पर टेगुमेंट इंपॉर्टेंट कार्य करेगा क्योंकि टेगुमेंट ही इनको पैरासाइटिक अनुकूलन बनाए रखने में मदद करता है। कुछ बाहर की तरफ हमें माइक्रोविलाइज भी देखने को मिलती है जो हम देखेंगे कि इसमें ये पाई जाती है। अब हम समझते हैं बॉडी सिलोम के बारे में, यानी देह गुहा के बारे में, या आप शरीर की एक कैविटी के बारे में भी कह सकते हैं। बॉडी सिलोम इज एब्सेंट, इनमें सिलोम नहीं पाई जाती है। सबसे पहले तो हमें ये समझना है कि सिलोम क्या होती है। तो सिलोम को हम इस प्रकार से परिभाषित करते हैं कि शरीर के शरीर में पाई जाने वाली वो केविटी जो दो तरफ से मीजोडर्म से घिरी हुई हो उसको हम ट्रू सिलोम कहते हैं। लेकिन यहाँ पर सिलोम नहीं पाई जाती है, लेकिन यहाँ पर मीजोडर्म, मीजोडर्म की लेयर का विकास हो चुका है, क्योंकि हमने कहा कि ये एनिमल्स ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं। दूसरे एनिमल्स के वो डिप्लोब्लास्टिक एनिमल हैं जिनमें एक्टोडर्म और एंडोडर्म ही पाई जा रही है, लेकिन इस फाइलम में यानी यहीं से शुरू होकर ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल शुरू होते हैं। तो यहाँ पर हालांकि मीजोडर्म जरूर पाई जाती है, लेकिन फिर भी ये एसिलोमेट होते हैं। ऐसा क्यों है? क्योंकि इनमें जो मीजोडर्म के बीच में जो खाली स्थान होता है उनमें पूरी तरह से वो पैक्ड होता है, किसी प्रकार का कोई स्पेस नहीं पाया जाता है। यानी spaces between various organs fill with special mesodermal tissue, वहाँ पर मीजोडर्मल टिश्यू के द्वारा पूरी तरह से वो फिल रहता है, भरा हुआ पाया जाता है। जैसे कि यहाँ पर आप डायग्राम में देख सकते हो, बाहरी बाहर की तरफ इसमें जो है वो एक्टोडर्म है, बीच में जो आपको कुछ चौकोर आकार में जो दिखाई पड़ रही है वो मीजोडर्म है, और अंदर ही अंदर की तरफ एंडोडर्म है, और एंडोडर्म के अंदर की तरफ जिसको हम गट कहते हैं, यानी जो हमारी गट है उसका ओरिजिन एंडोडर्मल होता है, और बाहर की तरफ के जो पार्ट है उसका ओरिजिन एक्टोडर्मल होता है, और बीच में जो चीज़ें पाई जाती हैं उनका मेसोडर्मल से ओरिजिन होता है। जैसे मसल्स का ओरिजिन मेसोडर्मल होता है, यहाँ पर जो मेसोडर्म पाई जा रही है उनके बीच में किसी प्रकार की कैविटी नहीं है, मीन्स वहाँ पर सिलोम नहीं पाई जाती है। तो सिलोम की आप ध्यान रखने रखेंगे। अब हम समझते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम। देखो, हमें जब जनरल करेक्टर्स याद करने होंगे या जनरल करेक्टर्स के बारे में ध्यान में रखना है तो हम एक तो कंपेयर करके याद रखेंगे। किसी भी एनिमल्स जब हम एक फाइलम से दूसरे फाइलम में जब जाते हैं तो पहले फाइलम में क्या था और इस फाइलम में क्या है, ये हम कंपेयर करके ही आगे बढ़ें तो ही हमें जनरल करेक्टर्स और इनके बारे में याद हो सकता है, नहीं तो हमें काफ़ी मुश्किलें आती हैं। डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करें तो डाइजेस्टिव सिस्टम, क्योंकि ये पैरासाइटिक एनिमल है तो किस प्रकार का डाइजेस्टिव सिस्टम देखने को मिलेगा। इन टर्बिलेरिया एंड ट्रिमेटोडा, इसमें क्या है, तीन क्लासें पाई जाती है, इसके वर्गीकरण को हम देखेंगे तो इनमें जो टर्बिलेरिया और जो ट्रिमेटोडा है उसमें branched and incomplete digestive system पाया जाता है। यानी डाइजेस्टिव सिस्टम कैसा होगा, वो शाखित होगा और कैसा होगा, इनकम्प्लीट होगा। इनकम्प्लीट का आशय यहाँ पर ये है, जैसा कि हमने पहले भी बताया कि इसमें सिर्फ और सिर्फ माउथ पाया जाता है, एनस नहीं पाया जाता है, गुदा नहीं पाया जाता है। तो यहाँ पर इनकम्प्लीट इसको डाइजेस्टिव सिस्टम कहते हैं। इसके अलावा अनडाइजेस्टेड जो food pass out through the anus, अब जब एक ही पोर है तो अनडाइजेस्टेड फूड जहाँ से लिया जा रहा है वहीं से ये बाहर करते हैं और वो माउथ पार्ट से ही करते हैं, यानी माउथ और एनस इनका एक ही ओपनिंग पाई जाती है। बट इन क्लास सेस्टोडा, जो इनकी तीन क्लास में एक है टर्बिलेरिया, ट्रिमेटोडा और लास्ट वन जो ये सेस्टोडा जो क्लास है, उसमें ये जो एलिमेंट्री कैनाल है या डाइजेस्टिव सिस्टम जो है वो पूरी तरह से नहीं पाया जाता, यानी कम्प्लीटली एब्सेंट होता है। And nutrition absorb through directly through body surface. अब जो न्यूट्रिशन होगा वो कहाँ से लेंगे? ये बॉडी की सरफेस से लेंगे। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि सेस्टोडा के जो एनिमल्स हैं वो टोटली एंडोपैरासाइटिक होते हैं, वो जीवों के शरीर के अंदर परजीवी के रूप में पाए जाते हैं और वो ये स्थान पर रहते हैं जहाँ पर इनको फूड इजीली अवेलेबल हो जाए, इसलिए इनको डाइजेस्ट सिस्टम की स्ट्रक्चर का इनमें विकास ही नहीं हुआ है। जैसे कि यहाँ पर आप डायग्राम में भी देख सकते हैं, फूड इसी में जा रहा है और वेस्ट प्रोडक्ट यहीं से वापस बाहर आ रहा है। नेक्स्ट हम बात करते हैं स्केलेटन सिस्टम की, क्योंकि स्केलेटन सिस्टम यहाँ पर किसी प्रकार का हमें देखने को नहीं मिलता है, यानी स्केलेटन सिस्टम इनमें नहीं पाया जाता है। स्केलेटन सिस्टम का इनमें अभाव होता है, यानी किसी प्रकार का कंकाल सिस्टम यहाँ पर नहीं पाया जाता है। आगे है दूसरे फाइलम में ज़रूर इनमें हमें देखने को मिलेगा क्या है, वो हम आगे बात करेंगे। सर्कुलेटरी सिस्टम भी इनमें नहीं पाया जाता है, परिसंचरण तंत्र के बारे में, यानी सर्कुलेटरी सिस्टम इज एब्सेंट होता है, सर्कुलेटरी सिस्टम इनमें नहीं पाया जाता है, उसका अभाव होता है। अब हम समझते हैं रेस्पिरेशन के बारे में, यानी श्वसन के बारे में समझते हैं। तो चूँकि ये अधिकांश जो एनिमल्स होते हैं वो एंडोपैरासाइटिक रूप में पाए जाते हैं, तो इनमें रेस्पिरेशन के लिए कोई स्पेशल स्ट्रक्चर नहीं पाई जाती है। इनमें रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स एब्सेंट होते हैं, नहीं पाए जाते हैं। Gas exchange happen by the diffusion of gases through general body surface. इनमें जो रेस्पिरेशन की जो प्रोसेस होती है वो जनरल बॉडी सरफेस के द्वारा होती है, यानी इनकी जो शरीर की जो सतह होती है उनके द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड जो और ऑक्सीजन होती है उनका आपस में एक्सचेंज आदान प्रदान हो जाता है। नॉन पैरासाइटिक जो फ्लैटवर्म्स होते हैं, flatworms respire through body surface while वो जो नॉन पैरासाइटिक होते हैं वो तो अपनी जनरल बॉडी सरफेस के द्वारा अपना रेस्पिरेशन की प्रक्रिया पूरी करते हैं, और जबकि जो पैरासाइटिक वर्म्स होते हैं आर मोस्टली एनएरोबिक, यानी वो एनएरोबिक होते हैं, यानी उनमें अवायवीय श्वसन होता है। अब हमें सबसे पहले श्वसन को समझना पड़ेगा कि श्वसन हमारे लिए महत्वपूर्ण क्यों होता है। श्वसन हमारे लिए महत्वपूर्ण ये होता है क्योंकि हमें जो हम जो खाते हैं, जो हम भोजन ले रहे हैं, उससे हमने जो ग्लूकोज बनाया है उससे हमें जो एनर्जी बनानी होती है उसके लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता पड़ती है, और वो ऑक्सीजन की आवश्यकता हमारे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम में उनकी आवश्यकता पड़ती है, और एनर्जी ऑक्सीडेटिव फास्फोरिलेशन से हमें एनर्जी का हमारे पास निर्माण हो जाता है और उससे हम एटीपी जनरेट होने के हमारी ऊर्जा के रूप में वही काम में आता है। लेकिन यहाँ पर जो एनएरोबिक एनिमल्स होते हैं, अवायवीय श्वसन करने वाले जो एनिमल्स होते हैं, उनमें ग्लाइकोलाइसिस के प्रोसेस तो सब में कॉमन होती है, उसमें किसी प्रकार के वायवीय या अवायवीय की हमें यानी ऑक्सीजन हो ही ये कंपलसरी नहीं है।
तो जो ग्लाइकोलाइसिस है वो मेन सोर्स हो जाता है एनर्जी का, क्योंकि ग्लाइकोलाइसिस में भी एटीपी का जनरेशन हो जाता है। तो यहाँ पर कोई स्पेशल स्ट्रक्चर तो पाई नहीं जाती है और रेस्पिरेशन के लिए इनके जो एटीपी है वो ग्लाइकोलाइसिस के द्वारा बन जाती है। अब हम समझते हैं एक्सक्रीटरी सिस्टम के बारे में, यानी उत्सर्जन तंत्र के बारे में। फाइलम platyhelminthes में उत्सर्जन के लिए स्पेशल स्ट्रक्चर पाई जाती है और ये स्पेशलाइज सेल जो है वो फ्लेम सेल कहलाती है, जिनको हम प्रोटोनेफ्रिडिया के नाम से जाना जाता है। यानी ये नेफ्रिडिया जो हम एनेलिडा में देखेंगे, फाइलम एनेलिडा में, उनसे ये थोड़े प्रिमिटिव होते हैं, तो इनको प्रोटोनेफ्रिडिया नाम दिया गया है। और इनको फ्लेम सेल्स, फ्लेम सेल क्यों कहा गया है? फ्लेम, फ्लेम का मतलब होता है हिंदी में कहें तो ज्वाला, यानी इनकी जो ये नीचे डायग्राम में जो दिखाया गया है ये एक फ्लेम सेल का डायग्राम दिखाया गया है, जिसमें जब आप ये सीलिया देखेंगे तो ये सीलिया लहरते हुए, बिल्कुल हिलते हुए दिखाई पड़ते हैं, जैसे कि हमें जब हम दिया जलाते हैं तो उसकी लो भी हिलती रहती है, इस प्रकार से सीलिया भी यहाँ पर मूवमेंट करते हुए दिखाई दे पड़ते हैं, तो इसको हम फ्लेम सेल्स नाम दे दिया जाता है। That help excretion and osmoregulation, जो इनमें एक्सक्रीशन और ऑस्मोरेगुलेशन दोनों का फंक्शन करती है। एक्सक्रीशन की प्रक्रिया में हम करते क्या हैं, एक्सक्रीशन में जो भी नाइट्रोजनी वेस्ट होती है उनको हमें बॉडी से बाहर करना होता है, और ऑस्मोरेगुलेशन में हमें वाटर और जो आयंस होते हैं, मिनरल्स होते हैं, उनको शरीर में बैलेंस करने का कार्य होता है। और इन एनिमल्स में जो ये प्रोटोनेफ्रिडिया हैं ये दोनों काम यही करते हैं, यानी जो एक्सक्रीशन का काम और जो ऑस्मोरेगुलेशन का काम ये फ्लेम सेल्स ही करती है। अगर हम उनके उत्सर्जन प्रोडक्ट देखें, यानी उत्सर्जी पदार्थ के बारे में बात करें, तो ये अमोनिया का उत्सर्जन करते हैं, इसलिए इन एनिमल्स को हम अमोनोटेलिक एनिमल्स कहते हैं, यानी ये अमोनिया का सिक्रीशन करते हैं। ह्यूमन के संदर्भ में बात करें, हम खुद के संदर्भ में बात करें तो हम यूरियोटेलिक हैं, यानी यूरिया का उत्सर्जन करते हैं। और अमोनिया हाईली टॉक्सिक होता है, इसलिए इसको बॉडी से बाहर निकालना आवश्यक होता है। अब हम बात करते हैं सेंस ऑर्गन की बात, यानी संवेदी अंगों के बारे में। तो इनमें एंटीरियर पोस्ट जो पोर्शन जो होता है, आगे वाला जो भाग होता है, उनमें ओरिकल्स पाए जाते हैं, यानी दो उभार लाइक स्ट्रक्चर पाई जाती है, जैसे कि ये डायग्राम में दो ओरिकल्स जो हमें दिखाई पड़ रहे हैं, इन ओरिकल्स कीमोरिसेप्टर्स होते हैं, यानी ये केमिकल को सेंस कर सकते हैं, जो आसपास सराउंडिंग में जो भी केमिकल्स होंगे उनको सेंस करके उनके प्रति ये रिएक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा टू आई स्पॉट्स और फोटोरिसेप्टर आर प्रेजेंट, दो आई स्पॉट पाए जाते हैं जिनको फोटोरिसेप्टर भी कहते हैं। फोटो सिर्फ ये लाइट को ही डिटेक्ट कर सकते हैं, यानी कम या ज़्यादा लाइट हो तब इनका मूवमेंट, यानी सिर्फ उसी के डिटेक्शन के लिए ये आई स्पॉट काम करते हैं, जिनको हम फोटोरिसेप्टर भी कहते हैं। इनकी संख्या दो होती है, जो कि इनकी एंटीरियर पार्ट पे देखने को मिलते हैं।
नर्वस सिस्टम, नर्वस सिस्टम यहाँ पर वेल डेवलप होता है। ये अगर हम कंपेयर करें लोअर इन्वर्टिब्रेट के तो यहाँ पर काफ़ी विकसित प्रकार का नर्वस सिस्टम देखने को मिलता है। लेकिन अगर हमारे से अगर इनको तुलना करें या इनसे आगे आने वाले फाइलम से तुलना करें तो ये उनसे प्रिमिटिव हो जाता है। जो और ये लेडर लाइक नर्वस सिस्टम पाया जाता है। लेडर लाइक यानी सीढ़ीनुमा इनमें नर्वस सिस्टम पाया जाता है। कैसे? Comprises a pair of anterior ganglia. इनमें जो एंटीरियर जो भाग है यानी जो हेड वाला जो भाग है उसमें सेरिब्रल गैंग्लिया हमें देखने को मिलते हैं। सेरिब्रल गे, अच्छा गैंग्लिया क्या होता है? गैंग्लिया जब बहुत सारे न्यूरॉन्स आपस में क्लम्प हो जाते हैं, एक जगह जुड़ जाते हैं तो उनको गैंग्लिया कहते हैं। चूँकि ये आगे वाले भाग पर है इनको, इसलिए इनको सेरिब्रल गैंग्लिया कहते हैं। तो यहाँ पर एंटीरियर गैंग्लिया या सेरिब्रल गैंग्लिया जिनको हम ब्रेन की संज्ञा देते हैं वो पाए जाते हैं, इनकी संख्या दो होती है और इनसे जुड़ी हुई टू लॉन्गिट्यूडनल नर्व्स भी जुड़ी रहती है जो कि इनकी बॉडी में फैले रहती है। और जो लॉन्गिट्यूडनल जो नर्व होती है वो बीच में, जो इनकी बीच में जो सरफेस होगी वो किससे जुड़ी होगी? ट्रांसवर्स नर्व के द्वारा। जैसे कि डायग्राम में आप देख सकते हैं ये लॉन्गिट्यूडनल दो नर्व्स आपको दिखाई पड़ रही है और इनके बीच बीच में ये जो डॉट जो दिखाई पड़ रहे हैं ये गैंग्लिया हैं। ये दो लॉन्गिट्यूडनल नर्व्स हो गई और इनके बीच में ट्रांसवर्स कमिश्योर है, इनको जोड़ने का कार्य कर रही है। ये बात हुई नर्वस सिस्टम की। अब हम समझते हैं रिप्रोडक्शन सिस्टम के बारे में। पैरासाइटिक जो एनिमल्स होते हैं उनमें रिप्रोडक्शन सिस्टम वेल डेवलप होता है, पूरी तरह से विकसित होता है। इनमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन दोनों ही प्रकार का रिप्रोडक्शन देखने को मिलता है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इनमें बडिंग के द्वारा, मुकुलन द्वारा, ट्रांसवर्स फीजर यानी इनकी बॉडी में ट्रांसवर्स की तरफ से एक खांच बन जाती है और बॉडी के दो पार्ट हो जाते हैं और दो एनिमल्स का फॉर्मेशन हो जाता है। रीजनरेशन, पुनरुद्भवन, जो कि इनमें काफ़ी अच्छी क्षमता देखने को मिलती है, यानी अधिक पावर की इनमें रीजनरेशन पाई पाई जाती है। जैसे कि इनमें एक एग्जाम्पल है प्लेनेरिया। प्लेनेरिया जो रीजनरेशन की जो पावर की खोज की गई है वो प्लेनेरिया में उसका काफ़ी रोल है। और प्लेनेरिया को हम जब इसके दो पार्ट कर देंगे तो उसके दो अलग-अलग पार्ट होने से भी दो अलग-अलग एनिमल्स का निर्माण हो जाता है। इतनी इसमें रीजनरेशन की कैपेसिटी पाई जाती है, यानी ये एक तरह का एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन को हम इस प्रकार से परिभाषित करते हैं कि जिसमें सिर्फ एक ही पेरेंट पार्टिसिपेट करता है उसको हम एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की संज्ञा देते हैं, और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन उसको कहते हैं जिसमें दो पेरेंट पार्टिसिपेट करते हैं या दो गेमिट पार्टिसिपेट करते हैं, यो दो युग्मक पार्टिसिपेट करते हों, उसको हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहते हैं। तो यहाँ पर एसेक्सुअल और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन दोनों ही हमें देखने को मिलता है।
ये एनिमल्स मोस्टली मोनोसियस होते हैं, मोनोसियस जिनको हम हर्मोफ्रोडाइट भी कहते हैं। मोनोसियस यानी एक ही एनिमल्स के ऊपर डिपेंड होना। एक ही एनिमल्स पर जब आदमी डिपेंड हो रहा है या ये एनिमल्स डिपेंड हो रहे हैं, इसका मतलब हम क्या समझे? इसका मतलब ये हुआ कि एक ही एनिमल्स के ऊपर, एक ही शरीर के ऊपर मेल एंड फीमेल दोनों रिप्रोडक्टिव ऑर्गन पाए जा रहे हैं, इसलिए इनको एक और नाम देते हैं हर्मोफ्रोडाइट, उभयलिंगी हम नाम दे देते हैं। सम डायोसियस, कुछ ऐसे हैं एग्जाम्पल जो कि डायोसियस होते हैं, यानी दो अलग अलग होते हैं, मेल और फीमेल दोनों अलग अलग होते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल है सिस्टोसोमा। सिस्टोसोमा आगे एग्जाम्पल आएगा, इसके बारे में हम देखेंगे। सिस्टोसोमा एक ऐसा एग्जाम्पल है जो कि मेल एंड फीमेल इनमें अलग अलग होते हैं। वेल डेवलप गोनाड्स पाए जाते हैं, पूरे तरह से विकसित इनमें गोनाड्स पाए जाते हैं, गोनोडक्ट्स पाए जाते हैं और इसके अलावा कोपुलेटरी ऑर्गन्स भी इनमें पाया जाता है। फर्टिलाइजेशन इसमें इंटरनल होता है और क्रॉस क्रॉस और इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है, यानी शरीर के अंदर फर्टिलाइजेशन की, निषेचन की प्रक्रिया होगी। मेल और फीमेल गैमीट शरीर के अंदर ही इनमें फ्यूजन की प्रक्रिया होती है। अब हम देखते हैं डेवलपमेंट, यानी इनका विकास, परिवर्धन किस प्रकार से होता है। तो इनमें डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों प्रकार का डेवलपमेंट देखने को मिलता है। डायरेक्ट का मतलब क्या हुआ, जहाँ पर जब कोई यंग वन जनरेट होता है तो वो एडल्ट के समान होता है और किसी प्रकार की दूसरी अवस्था में प्रवेश नहीं करता है, जबकि इनडायरेक्ट अवस्था में वो एक लार्वा अवस्था में प्रवेश करता है, यानी लार्वा का निर्माण होता है। Usually indirect in the endoparasite with a complicated life cycle involving many larva and host. Generally जो एंडोपैरासाइट होते हैं उनमें लार्वा देखने को हमें मिलते हैं। अब तक हमने जाना कि phylum platyhelminthes के क्या जनरल करैक्टर्स होते हैं। अब हम समझते हैं इसके क्लासिफिकेशन के बारे में, यानी classification of phylum Platyhelminthes. Phylum Platyhelminthes के वर्गीकरण के बारे में बात करते हैं। The classification of phylum Platyhelminthes has given below. कैसा है इसका क्लासिफिकेशन? इसमें तीन क्लास को इसको डिवाइड किया गया है, यानी इसमें तीन वर्ग बनाए गए हैं। क्लास फर्स्ट जो है उसमें टर्बिलेरिया है, क्लास टर्बिलेरिया। सेकंड क्लास है ट्रिमेटोडा एंड थर्ड जो क्लास है वो है सेस्टोडा। यहाँ पर ये एक प्लेनेरिया दिखाया गया है और ये एक सिस्टोसोमा है। सिस्टोसोमा एक पैरासाइटिक है और इसमें मेल और फीमेल दोनों अलग अलग होते हैं, हालांकि एक ही शरीर के ऊपर अंदर की तरफ नहीं पाए जाते हैं, लेकिन एक दूसरे के शरीर के ऊपर चिपके हुए पाए जाते हैं। सबसे पहले हम समझते हैं क्लास टर्बिलेरिया को। क्लास टर्बिलेरिया जो कि एक लेटिन वर्ड टर्बिलेरिया से ओरिजिन हुआ है, जिसका मतलब होता है ए स्टीरिंग। स्टीरिंग का मतलब एक भंवर जैसा निर्माण करने वाला, एक घूमने वाला। So commonly known as eddy worm, इसलिए क्योंकि ये जिस पानी में रहते हैं उसमें एक भंवर उत्पन्न करते हैं, एक एडी उत्पन्न करते हैं, इसलिए इनको एडी वर्म्स कहते हैं। These are mostly free living organism. ये जो एनिमल्स होते हैं अधिकांश ये फ्री लिविंग होते हैं। टेरिस्ट्रियल हो सकते हैं, फ्रेश वाटर हो सकते हैं और मैरीन वाटर में भी पाए जा सकते हैं। सम आर एक्टोपैरासाइट, और कुछ जो होंगे वो इसमें एक्टोपैरासाइटिक होंगे, यानी ये फ्री लिविंग होंगे या एक्टोपैरासाइटिक होंगे। अधिकांश फ्री लिविंग होंगे और कुछ जो हैं वो एक्टोपैरासाइटिक यानी शरीर के बाहर की तरफ परजीवी के रूप में पाए जाएंगे। बॉडी is dorsoventrally flattened, क्योंकि ये platyhelminthes है तो डोर्सोवेंट्रल सरफेस पे दोनों पर फ्लैटेंड होंगे, चपटे होंगे। The body wall contains cilia. ये एक ऐसी क्लास है जहां पर हमें सीलिया देखने को मिलते हैं और सीलिया क्या करते हैं, हेल्प इन लोकोमोशन, इनमें लोकोमोशन में मदद करते हैं, क्योंकि जो यहाँ पर जो फ्री लिविंग जो एनिमल्स हैं वो कहाँ पर पाए जा रहे हैं, वो पानी में पाए जाएंगे, तो वहाँ पर ये सीलिया उनके लोकोमोशन में मदद करेंगे। Epidermis of body wall contains mucus secreting cells. जो एपिडर्मिस है वहाँ पर म्यूकस सिक्रेटिंग सेल्स इनमें पाई जाती है। इसके अलावा रैबडाइट्स, रैबडाइट्स स्पेशल प्रकार की रोड लाइक सेल्स होती है या आप कहें स्ट्रक्चर्स होती है, और ये इनके कार्य अभी तक तो ज्ञात नहीं है, लेकिन ये phylum platyhelminthes का स्पेशल करेक्टर है, या यूं कहें कि क्लास टर्बिलेरिया का एक स्पेशल करेक्टर है जो इसमें ही देखने को मिलता है। Mouth is ventrally, mouth ventral surface में अदर सतह पर होता है और डिस्टल फ्रॉम हेड, और जो हेड पोर्शन है वहाँ पर ये नहीं पाया जाता है, शरीर से दूर पाया जाता है। जैसे कि ये हेड पार्ट है तो यहाँ कहीं बीच में ये पाया जाएगा, शरीर से कहीं दूर ये माउथ पार्ट यहाँ पर देखने को मिलता है। Hooks and sucker are absent, hooks और सकर यहाँ पर नहीं पाए जाते हैं क्योंकि ये बहुत ही कम हमें देखेंगे इसमें जो पाए जाएंगे, तो इसमें यहाँ पर पैरासाइटिक के रूप में, एक्टोपैरासाइटिक के रूप में ही पाए जाएंगे, तो एंडोपैरासाइटिक में हुक्स और सकर की आवश्यकता होती है। डेवलपमेंट डायरेक्ट होता है, यहाँ पर किसी प्रकार की लार्वा अवस्था में देखने को नहीं मिलती क्योंकि ये अधिकांश फ्री लिविंग होते हैं। रीजनरेशन की कैपेसिटी इनमें हाई होती है। जैसे कि यहाँ पर एक हमें टर्बिलेरियन दिखाया गया है, देखो आप किस प्रकार से ये अपना भोजन ले रहा है। हेड पोर्शन से इसने घुमाकर इसका जो माउथ पार्ट होगा उसको आप ध्यान से देखिए इस एनिमेशन को, तो माउथ पार्ट से ये निकाल के इस एनिमल्स को ग्रास्प करेगा। यहाँ वाले पार्ट पे, यहाँ पर इसका ये माउथ पार्ट है, यहाँ पर ये इस माउथ पार्ट की मदद से ये इन एनिमल्स को ग्रास्प करेगा, ग्रहण करेगा।
ये आपको इसमें ये एग्जाम्पल है बाइपेलियम का, एक टेरेस्ट्रियल एनिमल है जो कि कई अर्थवर्म को नुकसान पहुंचाता है, यानी ये अर्थवर्म को भी किल करता है। ये एक मोलस्क है, एक स्नेल है जिसको ये अपना भोजन बना रहा है। आप देख सकते हो स्नेल, ये स्नेल का एनिमल है जिसको अपना भोजन बना रहा है। अब हम इसमें देखते हैं एग्जाम्पल के बारे में, यानी इसमें और कौन से एग्जाम्पल हैं। डुगेशिया, डुगेशिया जिसको हम प्लेनेरिया के नाम से भी जानते हैं, ये एक प्रिमिटिव हेलमिन्थीज के नाम से जानते हैं इसको, यानी ये एक प्रिमिटिव एनिमल्स हैं और एक्सीलेंट रीजनरेशन एबिलिटीज़, इसमें पुनरुद्भवन की कैपेसिटी अधिकांश देखने को मिलती है। फ्री लिविंग होता है, अपन पानी में पाया जाता है और कैनिबालिज्म में पाया जाता है, यानी अपनी ही जाति के सदस्यों को ये खाने की इनमें विशेषता देखी गई है। Mesostoma found in fresh water, fresh water में ये हमें देखने को मिलता है, ये मीजोस्टोमा दिखाया गया है। मैक्रोस्टोमम, मैक्रो, मैक्रो मीन्स बड़ा, क्योंकि इसमें माउथ, बिग माउथड, यानी इसमें माउथ का जो आकार है वो बड़ा होता है। Found in fresh and marine water, ये दोनों प्रकार के इसके अलग अलग जातियाँ, कुछ जातियाँ फ्रेश वाटर में और कुछ जातियाँ इसमें मैराइन वाटर में यानी समुद्र में देखने को मिलती है। माइक्रोस्टोमम, इसको एनिमी ऑफ हाइड्रा कहा जाता है। माइक्रोस्टोमम को एनिमी ऑफ हाइड्रा इसलिए कहा गया है क्योंकि इसका भोजन होता है वो मुख्य रूप से हाइड्रा होता है, और हाइड्रा के बारे में हम जानते हैं कि ये एक पानी में रहने वाला जीव है। Ichthyophaga, Ichthyophaga parasite on marine fishes. Ichthyophaga, ichthyophis के जैसे हमें नाम समझ में आता है कि इक्थियोलॉजी यानी मछलियों के अध्ययन, तो इक्थियोफेगा मछलियों को खाने वाला, यानी ये मछलियों के ऊपर पैरासाइटिक के रूप में पाया जाता है। और कौन सी मछलियों पर? जो पैरा, जो मैराइन हैबिटाट में पाए जाते हैं, यानी समुद्र में जो पाए जा रहे हैं उनके ऊपर ये परजीवी के रूप में पाया जाता है। इसके अलावा एग्जाम्पल और भी हैं जिनको आप ध्यान रख सकते हैं, गुंडा, कन्वोल्यूटा, थाइसाइनोजून, बाइपेलियम, ये तीनों जो इसके जीनस हैं वो मैराइन हैबिटाट में पाए जाएंगे। जबकि जो बाइपेलियम, जो अभी आपने पीछे एनिमेशन जो देखा है जिसमें एक स्नेल को ये बाइपेलियम खा रहा था अपने, इसको कहते हैं हैमर हेडेड वर्म्स। हैमर का मतलब होता है हथौड़ा, इसका हेड जो होता है वो हथौड़े के समान होने के कारण, ये देखो हथौड़े के समान होने के कारण इसको ये नाम दिया गया है।
यहाँ पर देखो ये चमकीला चमकदार लसलसा जो एनिमल्स हैं वो थाइसनोजून है और यहाँ पर ये कन्वोल्यूटा है। तो ये मैराइन में पाए जाते हैं और ये बाइपेलियम टेरेस्ट्रियल हैबिटाट में पाया जाता है। नेक्स्ट क्लास हम जानते हैं अब हम आ, क्लास ट्रिमेटोडा के बारे में। ट्रिमेटा का मतलब होता है होले और फॉर्म। इसमें एक होल के लाइक स्ट्रक्चर होती है, एक हमें ऐसा लगता है कि कुछ बीच में कैविटी होगी, इस तरह का हमें देखने को मिलता है इसमें। ऑल आर पैरासाइटिक फॉर्म, इसमें जितने भी जीव हैं वो परजीवी के रूप में पाए जाने वाले होंगे, यानी पैरासाइटिक होंगे। मोस्टली इनमें एंडोपैरासाइटिक होंगे, अधिकांश जो इसके जीव हैं वो एंडोपैरासाइटिक होंगे और कुछ जो होंगे वो एक्टोपैरासाइट यानी शरीर के बाहर की तरफ परजीवी के रूप में पाए जाते हैं। इससे पूर्व जो क्लास थी जो टर्बिलेरिया है उसमें हमने देखा कि अधिकांश जो होते हैं वो फ्री लिविंग होते हैं और कुछ वो होते हैं वो पैरासाइटिक होंगे और वो भी एक्टोपैरासाइटिक के रूप में पाए जाते हैं। लेकिन यहाँ पर सभी पैरासाइटिक में होंगे और अधिकांश जो एंडोपैरासाइटिक रूप में पाए जाएंगे। बॉडी लीफ लाइक होती है, बॉडी पत्ती के समान होती है, इसलिए इनको फ्लुक्स वर्म कहते हैं, फ्लुक वर्म कहते हैं। टेगुमेंट थिक होती है क्योंकि ये पैरासाइटिक के रूप में पाए जाते हैं तो थिक टेगुमेंट देखने को मिलती है। यहाँ पर सीलिया और रेबडाइटस ये नहीं पाई जाती है, दोनों ही स्ट्रक्चर इसमें देखने को नहीं मिलती, लेकिन क्लास टर्बिलेरिया में हमें ये देखने को मिल रही थी। Hooks and sucker are usually present, generally ये स्ट्रक्चर दोनों ही यहाँ पर देखने को मिलती है। Alimentary canal with two branches, alimentary जो कैनाल होती है उसमें दो ब्रांचेज पाई जाती है। डेवलपमेंट डायरेक्ट होता है in ectoparasite and indirect in the endoparasite, यानी इसमें दोनों प्रकार का डेवलपमेंट देखने को मिलता है, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। जो एक्टोपैरासाइटिक होंगे उनमें डेवलपमेंट डायरेक्ट होगा, वहाँ किसी प्रकार की लार्वा नहीं पाई जाएगी। लेकिन जो एंडोपैरासाइट यानी शरीर के अंदर की तरफ जो पाए जा रहे हैं उनमें लार्वा अवस्था पाई जाएगी, इसलिए उनको हम कहते हैं इनडायरेक्ट डेवलपमेंट कहते हैं, यानी अप्रत्यक्ष प्रकार का उनमें परिवर्तन देखने को मिलता है। एग्जाम्पल जैसे कि सिस्टोसोमा, ये हमें सिस्टोसोमा एक दिखाया गया है, इसको कॉमनली ब्लड फ्लूक कहते हैं, रक्त कर्मी कहते हैं। ये डायजेनेटिक होता है, दो दो पे डिपेंड होने वाला एनिमल्स कहा गया है, एक होता है ह्यूमन और दूसरा होता है स्नेल, यानी ये दो अलग अलग एनिमल्स पर डिपेंड रह रहा है। Schistosoma female reduce and live in gynophoric canal of male. यहाँ पर जो सिस्टोसोमा है इसको हम जो ब्लड फ्लूक कह रहे हैं, इसमें फीमेल रिड्यूस होती है यानी बहुत ही कम विकसित होती है, और ये मेल में एक कैनाल जिसको हम गाइनोफोरिक कैनाल कहते हैं उसमें ये पाई जाती है। जैसे कि डायग्राम में आप देख सकते हो ये फीमेल है, ग्रीन कलर में जो आपको दिखाई पड़ रहा है, और ये जो पूरी तरह से ग्रेस जो मिट्टी के समान कलर दिखाई पड़ रहा है ये मेल है, और इस मेल की गाइनोफोरिक कैनाल में ये फीमेल पाई जा रही है। These parasite causes schistosomiasis.
सिस्टोसोमा से सिस्टोसोमियासिस डिजीज होती है, जिसको स्नेल फीवर भी कहते हैं, बिलहारिजिया भी कहते हैं। और ये किस किसमें ह्यूमन में क्रिएट होती है, यानी ये डिजीज़ ह्यूमंस में पाई जाती है, क्योंकि यहाँ पर ह्यूमंस भी इसका पैरासाइटिक है और स्नेल भी होता है, इसलिए इसको स्नेल फीवर और बिलहारिजिया भी कहते हैं। ये काफ़ी कॉमन है और कॉमन डिजीज़ है ये। सेकंड एग्जाम्पल है Fasciola hepatica. Hepatica word liver से संबंधित है, इसको कॉमनली सिप लीवर फ्लूक कहते हैं, भेड़ यकृत कृमि कहते हैं। डाइजेनेटिक पैरासाइटिक होता है, यानी दो जीवों पर यह डिपेंड रहता है, यानी इसका जो पूरा जीवन काल होता है वो दो अलग-अलग होस्ट पर पूरा होता है, यानी दो एनिमल्स पर ये अपना जीवन यापन करता है। फेसियोला हेपेटिका में जो प्राइमरी होस्ट होता है वो सिप होता है, यानी एक भेड़ होती है, एंड सेकेंडरी होस्ट जो है वो है गार्डन स्नेल, जिसको प्लेनोरबिस कहते हैं। यानी यहाँ पर प्राइमरी होस्ट एक भेड़ है और सेकेंडरी होस्ट एक स्नेल है, एक घोंघा है, जो कि मोलस्का का एक सदस्य है। Disease causes is liver rot. ये लीवर रोट क्रिएट करता है भेड़ में, लीवर की बीमारी है ये। Primary host infected by metacercaria and secondary host infected by miracidium. अब ये क्या है, मेटासर्केरिया एंड मिरासीडियम, ये फेसियोला हिपेटिका की लार्वल स्टेज है, लार्वा अवस्था है, जिसमें हम लार्वा स्टेज को देखें तो miracidium larva, sporocyst, redia, cercaria and metacercaria. यहाँ पर इसका लाइफ साइकिल दिखाया गया है। ये भेड़ है और ये एक स्नेल है, एक मोलस्क है, जो कि प्लेनोरबिस जीनस का एक स्नेल दिखाया गया है। ये एडल्ट फेसियोला हिपेटिका है। फेसियोला में ये जो मीरासीडियम है, जो इसका लार्वा है, ये मीरासीडियम लार्वा विकसित होता है और इस स्नेल को इन्फेक्ट करता है, यानी मीरासीडियम जो लार्वा है वो स्नेल को इन्फेक्ट करने के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है। और इसके बाद में ये मीरासीडियम लार्वा कन्वर्ट होता है इस स्नेल के बॉडी के अंदर स्पोरोसिस्ट में, उसके बाद में रेडिया लार्वा में और सर्केरिया लार्वा में। सर्केरिया लार्वा को स्नेल बाहर करता है, अपनी बॉडी से बाहर करता है और वह मेटासर्केरिया में कन्वर्ट होता है। और मेटासर्केरिया क्या करता है, वो भेड़ को इन्फेक्ट करता है। मेटासर्केरिया किसी लीफ कर यानी हम पत्ती के ऊपर चिपका हुआ पाया जाता है और जैसे ही भेड़ बकरी जो भेड़ होती है वो उसको जब पत्ती को जब खाती है तो उसको ये इन्फेक्शन हो जाता है और भेड़ में इसको लीवर रोट कहते हैं।
नेक्स्ट एग्जाम्पल है डिप्लोजून। डिप्लो मीन्स दो और जून मीन्स एनिमल्स। ये ectoparasite on the gills of fresh water fishes. Fresh water स्वच्छ जल में पाई जाने वाली मछलियों में ये परजीवी के रूप में, बाह्य परजीवी के रूप में पाया जाता है। जैसे कि यहाँ पर डिप्लोजून्स दो इंडिविजुअल दिखाए गए हैं और दो इंडिविजुअल आपस में जुड़े हुए पाए जा रहे हैं। एक इंडिविजुअल ये है और दूसरा इंडिविजुअल ये है, दोनों इंडिविजुअल आपस में जुड़े हुए पाए जाते हैं। अधिकांश केसेस में इस प्रकार से ये जुड़े हुए दिखाई पड़ते हैं और इनको जब हम देखते हैं तो एक्स के आकार का या एच के शेप का हमें ये एनिमल्स देखने को मिलता है और दोनों हमेशा साथ साथ पाए जाते हैं। मोनोजेनेटिक ट्रिमेटोड्स हैं, यानी दोनों जो एनिमल्स हैं किसी एक ही मछली के ऊपर पैराजीवी के रूप में पाए जाएंगे। In which adult individuals remain unite in pairs in permanent, और इनके जो एडल्ट इंडिविजुअल्स हैं एक दूसरे पर पूरी तरह से यानी परमानेंट स्थायी रूप से एक दूसरे से जुड़े हुए पाए जाते हैं। Permanent copulation in the form of cross, यानी एक्स के स्वैप में ये एक दूसरे से कोपुलेट करते हुए फिर साथ में ही जुड़े हुए रहते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल है पैरागोनिमस। पैरागोनिमस जो है इसको हम कहते हैं लंग फ्लुक, क्योंकि ये लंग्स में परजीवी के रूप में पाया जाता है और जनरली ये ह्यूमंस में, पिग में, चीता में ये में देखने को मिलता है। इसका जो इंटरमीडिएट होस्ट है वो स्नेल और क्रस्टेशियन, यानी इसके जो होस्ट हो सकते हैं ह्यूमन के अलावा, चीता के अलावा, पिग के अलावा और बहुत सारे भी हो सकते हैं, जैसे कि स्नेल हो सकता है या क्रस्टेशियन। क्रस्टेशियन में तो बहुत सारे हैं, तो वो भी परजीवी के रूप में, इनके इंटरमीडिएट के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। तो ये है पैरागोनिमस, जिसको लंग फ्लुक भी कहते हैं, इसका भी नाम आप ध्यान रखेंगे। Next Clonorchis sinensis. Clonorchis sinensis ये आप ध्यान रखेंगे क्योंकि इसको ह्यूमन लीवर फ्लुक कहते हैं, मनुष्य का यकृत कृमि कहते हैं। इसको चाइनीज लीवर फ्लुक भी कहते हैं क्योंकि ये चाइना में सामान्यतः देखने को मिलता है। ओरिएंटल लीवर फ्लुक क्योंकि ओरिएंटल रीजन में ये सामान्यतः देखने को मिलता है। एशिया और जो एशिया वाला जो भाग है वो ओरिएंटल रीजन कहलाता है। एंडोपैरासाइटिक एनिमल है ये क्लोनोर क्लोनोर्किस साइनेंसिस, एंडोपैरासाइटिक होता है एंड डाइजेनेटिक होता है। पोलिस्टोमम, जो पोलिस्टोमम है वो एंडोपैरासाइटिक है और मोनोजेनेटिक है। Parasite in urinary bladder of frog, toads and turtle, यानी ये फ्रॉग, मेंढक और दो टोड और टर्टल, इनमें यूरिनरी ब्लैडर जो मूत्राशय होता है वहाँ परजीवी के रूप में पाया जाता है। ये ऑर्किस साइनेंसिस है जिसका वर्तमान में जीनस चेंज करके क्लोनोर्किस साइनेंसिस कर दिया है और ये पोलिस्टोमेला है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्लास की, जो क्लास है सेस्टोडा।
अब हम phylum platyhelminthes की थर्ड क्लास सेस्टोडा के बारे में बात करते हैं। सेस्टोडा जो क्लास है उसका ओरिजिन ग्रीक भाषा के कैस्टोस, कैस्टोस एंड ईडियोस से वर्ड से हुआ है, जिसका मतलब होता है, कैस्टोस का मतलब होता है गिर्डल एंड आइडोस का मतलब होता है फोम, यानी इनकी जो आकृति होती है वो गिर्डल फॉर्म की होती है, गिर्डल जैसे दिखाई पड़ते हैं। They are exclusively endoparasite. जो सेस्टोडा क्लास के जो जितने भी मेंबर्स हैं वो पूरी तरह से अंतःप्रजीवी होते हैं, एंडोपैरासाइट होते हैं। Most of animal are tape like. इनमें अधिकांश जो जीव हैं या वर्म्स हैं वो टेप के समान होते हैं, इसलिए इन सभी एनिमल्स को टेप वर्म्स कहा जाता है, यानी क्लास सेस्टोडा के सभी सदस्यों को टेप वर्म कहा जाता है। इनकी बॉडी इलोंगेटेड होती है, इनकी बॉडी काफ़ी लंबी होती है, जैसे कि आपने फीता कर में देखा होगा, एंड डिवाइडेड इनटू सेगमेंट, और सेगमेंट के रूप में डिवाइड रहती है। ट्रू सेगमेंटेशन यहाँ पर नहीं पाया जाता है, लेकिन हमें ऐसे लगता है कि इनकी बॉडी सेगमेंटेड होती है, यानी इनमें फॉल्स सेगमेंटेशन पाया जाता है, जिसको आप सुडो सेगमेंटेशन भी कह सकते हैं, यानी आभासी इनमें खंडीभवन पाया जाता है। These animals have hooks and sucker. इनमें हुक्स पाए जाते हैं और सकर पाए जाते हैं। हुक्स और सकर दोनों ही पैरासाइटिक अडप्टेशन है, और ये जिस एनिमल्स के ऊपर रहते हैं तो उस पर चिपकने में ये दोनों ही मदद करते हैं। Anterior part is called scolex. इनका जो आगे वाला, जैसा कि ये डायग्राम में जो ये आगे इनका भाग है ये स्कोलेक्स कहलाता है, और ये जो बाकी इनकी बॉडी का जो पार्ट है वो हमें सेगमेंट के समान दिखाई पड़ता है, लेकिन वास्तव में सेगमेंटेशन नहीं पाया जाता है, ट्रू सेगमेंटेशन नहीं पाया जाता है। ट्रू सेगमेंटेशन की जो डेफिनेशन है उसको हम इस प्रकार से परिभाषित करते हैं कि एक सेगमेंट में पाए जाने वाले ऑर्गन दूसरे ऑर्गन दूसरे सेगमेंट में पाए जाने वाले ऑर्गन, इन दोनों में जो प्रेजेंस ऑफ ऑर्गन्स हैं उनकी सिमिलरिटी होनी चाहिए, यानी इनका रिपीटेशन होना चाहिए, उसी को हम ट्रू सेगमेंटेशन मानते हैं, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं होता है। और इस एंटीरियर पोर्शन को हमने कहा है scolex, and scolex contain four sucker, और स्कोलेक्स के ऊपर की तरफ चार सकर्स पाए जाते हैं। On the body wall tegument and microvilli are present, यानी जो बॉडी वाल है उस पर टेगुमेंट स्ट्रक्चर पाई जा रही है और माइक्रोविलाइज भी पाई जा रही है। माइक्रोविलाई यहाँ पर फूड एब्जॉर्बेशन करने में भी मदद मदद करती है, क्योंकि इनमें किसी प्रकार की हमने समझा कि इसमें डाइजेस्टिव सिस्टम पाया ही नहीं जाता है, तो इनकी जो बॉडी वाल है वही ऑब्जर्वेशन एब्जॉर्बेशन का करने का काम करती है, यानी अवशोषण करने का कार्य करती है। Digestive system is completely absent, इनमें डाइजेस्टिव सिस्टम बिल्कुल ही तरह से पूरी तरह से एब्सेंट होता है।
Digested food taken by the body surface, जो डाइजेस्टेड फूड जैसे कि हमारे अगर इंटेस्टाइन में अगर पाया जाए तो हमारे द्वारा जो डाइजेस्ट किया हुआ फूड वही वो वर्म्स लेते हैं, यानी ये सेस्टोन्स जो हैं वो इनको ही ग्रहण करते हैं। Body segment are called proglottids. इनके बॉडी के सेगमेंट को जो जैसे कि ये आपको सेगमेंट दिखाई पड़ रहा है, अगेन सेगमेंट जो दिखाई पड़ रहा है, ये सेगमेंट प्रोग्लोटिड्स कहलाते हैं। अब इसके बाद में जो सेगमेंट्स हैं इनको हम अलग-अलग जगह पर, इनकी बॉडी में अलग-अलग जगह पर अलग-अलग नाम देते हैं। जैसे कि four part of body है इमेच्योर सेगमेंट, यानी बॉडी का जो फोर पार्ट होता है, जैसे आप ये जो डायग्राम में देख सकते हैं, ये जो आगे वाला जो भाग है, ये जो भाग है इसमें पाए जाने वाले जो सेगमेंट हैं वो इमेच्योर प्रोग्लोटिड्स कहलाते हैं या इमेच्योर सेगमेंट इनको कहते हैं। मिडिल पार्ट है मैच्योर, जो बीच का जो भाग है उसमें मैच्योर सेगमेंट पाए जाते हैं। एंड पोस्टीरियर पार्ट है ग्रेविड प्रोग्लोटिड्स, और जो पीछे का जो पार्ट है, लास्ट का जो बचा हुआ पार्ट होता है उसमें ग्रे, उसको कहते हैं ग्रेविड प्रोग्लोटिड्स होते हैं, कहते हैं, और ये मैच्योर पार्ट होता है और इसमें male and female reproductive organs या हम कहें कि इनके द्वारा नए ऑर्गेनिज्म का निर्माण किया जाएगा। These gravid proglottids, यानी जो लास्ट का जो मैच्योर सेगमेंट का पोर्शन है, are separated from body one by one, यानी ये इनमें से एक सेगमेंट निकल गया, फिर एक अचानक फिर एक सेगमेंट निकलेगा, फिर एक और निकलेगा, यानी एक के बाद में एक ये सेगमेंट अपनी इनके शरीर से अलग होते रहते हैं। इसको हम कहते हैं एपोलाइसिस, इस प्रक्रिया को हम कहते हैं एपोलाइसिस। इसके अलावा एक और टर्मिनोलॉजी है स्ट्रोबिलाइजेशन। स्ट्रोबिलाइजेशन क्या है? The process of formation of new segment from the below of to the scolex. अब यहाँ पर इस डायग्राम में जो हमें नेक पार्ट जो दिखाई पड़ रहा है, इसको हम कहते हैं, इसका, इसके ऊपर वाले भाग को हम कहते हैं स्कोलेक्स, और जो नेक वाला जो रीजन है इस पर नए नए सेगमेंट का ओरिजिन होता है और नए नए सेगमेंट होकर इसकी पूरी बॉडी के ये सेगमेंट हैं जो इसके कंपार्टमेंट है, प्रोग्लोटिड्स हैं, इनको बनाए रखने का काम करती है। यानी अगर नए सेगमेंट का निर्माण हो रहा है, नए प्रोग्लोटिड्स का निर्माण हो रहा है, तो इस प्रक्रिया को कहाँ हम कहते हैं स्ट्रोबिलाइजेशन। इन एनिमल्स में फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है एंड सेल्फ होता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ये हर्माफ्रोडाइट होते हैं, बाइसेक्सुअल होते हैं, एक ही शरीर के ऊपर मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन पाए जाते हैं। डेवलपमेंट इनमें इनडायरेक्ट होता है क्योंकि इनमें टोटली ये एंडोपैरासाइटिक होते हैं, सभी अंतःप्रजीवी होते हैं और अंतःप्रजीवी में हमने जाना कि इनमें लार्वा अवस्था पाई जाती है, लार्वल स्टेजेस पाई जाती है और लार्वा स्टेजेस इनमें कई प्रकार की लार्वा पाई जाती है। सेस्टोडा के एग्जाम्पल देखते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं टीनिया सेजिनेटा के बारे में। टीनिया जीनस है और सेजिनेटा इसकी स्पीसीज है। इसको हम कहते हैं बीफ टैपवर्म, क्योंकि ये बीफ में पाया जाता है इसलिए इनको बीफ टैपवर्म कहते हैं। ये डाइजेनेटिक होता है, यानी द्विपोषकी होता है, दो एनिमल्स के ऊपर ये डिपेंड रहता है। प्राइमरी होस्ट इसका ह्यूमन होता है और सेकेंडरी होस्ट इसका काउ होता है, यानी जो गाय है इसका सेकेंडरी होस्ट है और हम खुद इसके प्राइमरी होस्ट हैं। टीनिया सोलियम दूसरा जो एग्जाम्पल है उसको हम कहते हैं पोर्क टेपवर्म, सुअर फीताकृमि। ये भी डाइजेनेटिक होता है और इसका प्राइमरी होस्ट हम खुद ही हैं ह्यूमन, और इसका सेकेंडरी होस्ट पिग होता है, सुअर होता है। अब यहाँ पर जो टीनिया सोलियम है इसकी लार्वा अवस्था कई बार पूछ लेते हैं तो हमें ध्यान में रखना है। लार्वा अवस्था इसमें ओंकोस्फेयर, हेक्साकेंथ क्योंकि छः हुक्स पाए जाते हैं, ब्लैडर वर्म लार्वा अवस्था और सिस्टिसर्कस, ये चार इनमें लार्वा अवस्था पाई जाती है। Infection stage in primary host by the cysticercus. Primary host कौन है? प्राइमरी होस्ट है ह्यूमन, और ह्यूमन इन्फेक्ट किससे होता है? सिस्टिसर्कस लार्वा से, यानी सिस्टिसर्कस लार्वा टीनिया सोलियम का सिस्टिसर्कस लार्वा हमें इन्फेक्ट करता है। And infection stage of secondary host is oncosphere. Secondary host जो कि यहाँ पर है पिग, सुअर को इन्फेक्ट करने का काम ऑन्कोस्फेयर करता है। तो यहाँ पर आप डायग्राम में देख सकते हैं ये हेक्साकेंथ लार्वा है और सिस्टिसर्कस से ये हेक्साकेंथ लार्वा बना है। यहाँ पर एडल्ट टीनिया सोलियम हमें दिखाई पड़ रहा है और इसका ये हेड पार्ट है, इसमें आगे की तरफ रोस्टेलम, दो रो में इसमें हुक्स पाए जाते हैं, बहुत सारे हुक्स पाए जाते हैं। ये नेक रीजन है और सकर इसमें चिपकने में मदद करते हैं। कुछ और एग्जाम्पल हम देख लेते हैं। मोनिजिया, मोनिजिया ये है एंडोपैरासाइट ऑफ रूमिनेंट्स, रूमिनेंट्स में ये एंडोपैरासाइट के रूप में पाए जाते हैं। इसको सिप टेपवर्म भी कहा जाता है, ये भी ध्यान रखना है। इकाइनोकोकस ग्रेनुलोसस, इकाइनोकोकस ग्रेनुलोलस इसको कहते हैं हाइडेटेड वर्म, हाइपर टेपवर्म या एक और नाम दिया गया है डॉग टेपवर्म, क्योंकि ये डॉग में सामान्यतः पाया जाता है। इसके अलावा डाइपेलिडियम, डाइपेलिडियम जो है उसको भी हम डॉग टेपवर्म कहते हैं। यानी अगर प्राइमरी रूप से हमें पूछा जाए कि डॉग टेपवर्म कौन है तो वो है डाइपाइलिडियम है। लेकिन अगर हम इकाइनोकोकस का हम अदर नाम पूछे तो उसका डॉग टेपवर्म भी है और हाइपर टेपवर्म भी इसको कहा जाता है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है हाइमेनोलेपिस नाना। इसका नाम हमें इसलिए ध्यान रखना है because smallest tapeworm है, ये सबसे छोटा टेपवर्म है इन द ह्यूमन. लगभग दो से चार पॉइंट पाँच सेंटीमीटर की इसकी लेंथ होती है। ये ह्यूमन के इंटेस्टाइन में पैरासाइटिक के रूप में पाया जाता है।
नेक्स्ट एग्जाम्पल है रेलिटीना। रेलिटीना इसको हम कहते हैं बर्ड टेपवर्म। और लास्ट एग्जाम्पल है एम्फिलाइना, ये एम्फिलाइना। तो आपको इन एग्जाम्पल के बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। सो, ये इकाइनोकोकस है। उम्मीद है आपको phylum platyhelminthes के जनरल करेक्टर और इसका वर्गीकरण समझ में आया होगा। Thank you.